चौहान जी, आपको आसाम में स्वागत है।
बहुत धन्यवाद आपको, मुझे भी असम आके प्रसन्नता है।
थैंक यू. पहले तो ये है चुनावी माहौल है आसाम में, तो आपको क्या लगता है इस बार बीजेपी आ पाएगी सत्ता में?
आ नहीं पाएगी, आएगी ही, बीजेपी ही आएगी। जनता का जो प्यार और आशीर्वाद मिल रहा है, मोदी जी के प्रति श्रद्धा, भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश सरकार ने जो विकास के काम किए हैं, उन विकास के कामों से भी जनता प्रभावित है और असम के विकास के लिए, सुरक्षा के लिए, समृद्धि के लिए भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं लोग।
काफ़ी दिन से यहाँ पे देखता है कि कांग्रेस का जो फाइव गारंटी के बारे में वो लोग काफ़ी प्रचार चलाया यहाँ पे, इसके दौरान आपको क्या कहना है?
राहुल गांधी और कांग्रेस सबसे झूठे व्यक्ति और पार्टी है। ये तो फेंकादार है, कुछ भी झूठ बोल दो। मध्य प्रदेश में इनने चुनाव में गारंटी दी थी किसानों का कर्जा माफ करेंगे, कर्जा माफ नहीं किया। चार हजार रुपया महीना बेरोजगारी भत्ता देंगे, बेरोजगारी भत्ता नहीं दिया। सरकारी नौकरी देंगे, सरकारी नौकरी नहीं दी। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लगाएंगे, फूड प्रोसेसिंग की एक इंडस्ट्री नहीं लगी। एक नहीं, किसानों को हर फसल पे बोनस देंगे, बोनस नहीं दिया। सेल्फ हेल्प ग्रुप का कर्जा माफ करेंगे, कर्जा माफ नहीं किया। एक भी वादा पूरा नहीं किया सरकार बनने के बाद। तो ये तो जब चुनाव आते हैं तो चुनावी मौसम में झूठ बोलने आ जाते हैं, गारंटी देते हैं, बाद में पलट के नहीं देखते।
आसाम बीजेपी तो काफ़ी कॉन्फिडेंस है पहले चरण का जो इलेक्शन है, इस इलेक्शन के बारे में लेकर, तो आपको क्या लगता है?
पहला चरण हो, दूसरा चरण हो या तीसरा चरण हो, भाजपा स्वीप करेगी। पहले चरण में तो सवाल ही पैदा नहीं होता, चारों तरफ भारतीय जनता पार्टी है। लेकिन दूसरे और तीसरे में भी हम बहुत बेहतर स्थिति में हैं कांग्रेस से।
सीएए के बारे में आपका नेशनल प्रेसिडेंट भी बोला, लेकिन इसके बारे में आपका जो जो ये संकल्प पत्र निकला, इसमें आपका कुछ इसके बारे में कुछ लिखा नहीं, आपको क्या कहना है?
नहीं, पार्टी जो कहती है, जो कहा है, वो यही कहा है कि केंद्रीय कानून है, लागू होगा।
Ishan News से फिर से आपको आपको धन्यवाद देता हूँ।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।